Hey everyone, welcome back to my channel. तो दिवाली के साब सफाई जो रो सोरो से चल रही हैं, तो चलिए आज की वीडियो में हम सिखते हैं दिवाली की सफाई से related vocabulary. तो आज की वीडियो में हम basically दो चीजों के बारे में discuss करने वाले हैं. इसे चीजों के नाम हम सिखेंगे इंग्लिश में जिनका प्रियोग हम सफाई के लिए करते हैं. नमबर टू है क्लिणिग वोग, यानि ऐसे काम जो हम सफाई के लिए करते हैं, जैसे जाड़ू पोच्छा लगाना, जाले साफ करना, etc. So without any further delay, let's start the video. Number one है साफसफाई, तो साफसफाई करना को हमिंग्लिश में कहते हैं, clean या clean up. Next है, इनके हैंड में जो ये पोच्छा है, इसे हमिंग्लिश में mop कहते हैं. Mop, और पोच्छा लगाना को हमिंग्लिश में कहेंगे mopping. Next हमारा word है ज़ाडू लगाना और ज़ाडू लगाना को हम इंग्लिश में कहते हैं sweeping और ज़ाडू को हम इंग्लिश में कहते हैं broom Next word है धूल ज़ाडना और धूल ज़ाडना को हम इंग्लिश में कहते हैं dusting dusting और यह जो दो डंटी है जिसे हम धूल जाड़ते हैं उसे हम कहते हैं feather duster feather duster next है पोछी की बाल्टी जिसे हम इंगलिश में mop bucket कहते हैं mop bucket then next है कच्छरे का डब्बा या फिर जिसे हम कोड़ेदान कहते हैं इसे इंगलिश में हम dustbin कह सकते हैं trash can या फिर garbage can भी कह सकते हैं next है कोड़े कच्छरे की थैली जिसे हम इंगलिश में कहते हैं trash bag या फिर garbage bag दोनों हम इसे इंगलिश में कह सकते हैं next है नारियल वाली जाड़ू नारियल की जाड़ू होती है न उसे तो उसे हम इंगलिश में कहते हैं coconut broom stick next है जाले और जाले को हम इंगलिश में cobweb कहते हैं cobweb और जाले निकालना को हम कहेंगे removing or cleaning cobwebs जाले साफ करने की जो stick होती है उसे हम इंगलिश में कहते हैं cobweb remover Kowei remover या फिर sealing duster Next है इसे जो साफ सफाई करते हैं हम इसे हम English में कहते हैं vacuum cleaner Then Next है दस्ताने जो दस्ताने पहन कर हम सफाई करते हैं उसे English में हम cleaning gloves कहते हैं Then ये घिसने वाला brush जिसे हम English में scrub brush कहते हैं brush next word है sponge और sponge को हम English इंगलिश इंडे दोनों में sponge कहते हैं जो बर्तन वगरा साफ करने के लिए हम use करते हैं then juna जो steel का बना होता है इसलिए हम उसे English में steel wool कहते हैं steel wool next है सीशा वगरा साफ करने के जो liquid आती है उसी हम English में glass cleaner कहते हैं glass cleaner then balty और mug तो हम balty को हम English में कहते हैं bucket और mug को हम English में कहते हैं और mug को हम English में कहेंगे batting mug next है hose pipe इस तरह के जो pipe आते हैं पानी वगरा हम इधर उतर ले जाने के लिए use करते हैं उसे हम hose pipe कहते हैं next है null और null को हम English में कहते हैं tap your faucet so that is it for today's video if you find this video useful and informative then please hit the like button and also subscribe to my channel thanks for watching